नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सबका target classes with harish sir में। इतिहास के हमारा पूर्व मध्यकाल चल रहा था, जिसमें आपने लास्ट लेक्चर में 20 प्रश्न देखे थे जो उत्तर भारत का था, राजपूत काल, उसके 20 प्रश्न देखे थे। आज उसी के आगे हम प्रश्न देखेंगे। सबसे पहले आपको बता दें, जो हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें, जिससे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से प्राप्त हो सके। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। सबसे पहले आपको बता दें पुराना कि पूर्व मध्यकाल जो हमने कल पढ़ा था उसका समय आपको बताया था 650 ईस्वी से लेके 1206 ईस्वी तक माना गया है उसका समय। ठीक है, जो उत्तर भारत का है पूर्व मध्यकाल, उत्तर भारत के राजपूत काल से रिलेटेड है ये प्रश्न। चलिए स्टार्ट करते हैं पहला प्रश्न आज का। पहला प्रश्न है कि भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली से निर्मित है? भुवनेश्वर तथा पुरी के जो मंदिर हैं वो किस शैली में निर्मित हैं? ऑप्शन ए देखते हैं, नागर शैली या द्रविड़ शैली या वेसर या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें कौन सी शैली हो जाएगा? आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। जो भुवनेश्वर और पुरी के मंदिर हैं इनकी शैली है नागर शैली। ठीक है, नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट है आपका कि भारत में प्रथम आक्रमणकारी कौन था? जो भारत था उस पर प्रथम आक्रमणकारी कौन था? ऑप्शन ए है कुतुबुद्दीन ऐबक या महमूद गजनवी या मोहम्मद बिन कासिम या नेक्स्ट है आपका मोहम्मद गोरी। तो इनमें कौन से था जो भारत पे पहली बार आक्रमण किया था? तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा, मोहम्मद बिन कासिम। भारत में प्रथम आक्रमणकारी मोहम्मद बिन कासिम है। ठीक है, नेक्स्ट है, नेक्स्ट है जगन्नाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है? जगन्नाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है? पहला है ऑप्शन बंगाल या उड़ीसा या केरल या उत्तर प्रदेश। जगन्नाथ मंदिर है कहाँ स्थित है? ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा, उड़ीसा राज्य में है जगन्नाथ मंदिर। आपका जगन्नाथ मंदिर उड़ीसा राज्य में है। ठीक है, नेक्स्ट है कि पुरी, पुरी में स्थित कोणार्क के विशाल सूर्यदेव के मंदिर के निर्माता कौन थे? जो पुरी में जो है कोणार्क का सूर्यदेव मंदिर, इसके निर्माता कौन थे? ऑप्शन ए है नरसिंह फर्स्ट या कपिलेंद्र है या पुरुषोत्तम है या चोडगंग है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा?
ऑप्शन आपका कौन सा सही हो जाएगा बताइए। ऑप्शन आपका ए सही हो जाएगा, नरसिंह प्रथम। जो पुरी में स्थित कोणार्क का सूर्य मंदिर है, इसके निर्माता नरसिंह प्रथम थे। ठीक, नेक्स्ट है आपका कि निम्नलिखित में से कौन कविराज के नाम से विख्यात है? कविराज के नाम से कौन विख्यात है? ऑप्शन ए देखते हैं, भोज परमार या सिंधुराज या मिहिर भोज या भुंज। कौन है जो कविराज के नाम से प्रसिद्ध है? ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, भोज परमार। जो कविराज के नाम से फेमस है वो भोज परमार है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट है आपका कि वह प्रथम भारतीय शासक कौन था जिसे तुर्क आक्रांता मोहम्मद गोरी का सामना हुआ और जिसने मोहम्मद गोरी को परास्त किया था? वो कौन था जो मोहम्मद गोरी का सामना किया और मोहम्मद गोरी को परास्त किया? तो ऑप्शन ए देखते हैं, भीमदेव फर्स्ट या भीमदेव द्वितीय या कुमारपाल या जयसिंह। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन आपका कौन सा सही हो जाएगा बताइए। इसमें ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा, भीम सेकंड, भीम द्वितीय, जिन्होंने मोहम्मद गोरी का सामना किया और मोहम्मद गोरी को परास्त किया था। ठीक, ये भारतीय प्रथम भार, प्रथम भारतीय शासक था जिसने मोहम्मद गोरी को परास्त किया था। नेक्स्ट है आपका कि किस शासक ने कालिंजर के अजेय दुर्ग का निर्माण करवाया? जो कालिंजर का किला है इसका निर्माण किसने कराया था? नन्नुक चंदेल ने या यशोवर्मा ने या धंगदेव ने या नेक्स्ट है आपका गंडदेव ने। तो इसमें कौन सा आपका सही हो जाएगा? ऑप्शन आपका कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा, धंगदेव ने। धंगदेव ने कालिंजर के दुर्ग का निर्माण करवाया था। ये कालिंजर का किला कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है आपका। ठीक है, नेक्स्ट है आपका कि चंदावर का युद्ध जो उन्नीस सौ चौरानवे सॉरी ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में किसके किसके मध्य हुआ था? जो चंदावर का युद्ध था ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी को हुआ था, वो किसके मध्य हुआ था? ऑप्शन ए पृथ्वीराज तृतीय एवं मोहम्मद गोरी के बीच में, या भीम द्वितीय एवं मोहम्मद गोरी के बीच में, या जयचंद एवं मोहम्मद गोरी के बीच में, या इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कौन सा हो जाएगा? जो चंदावर का युद्ध था वो किसके किसके बीच में हुआ? ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा, जयचंद और मोहम्मद गोरी के बीच में हुआ था। ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर का युद्ध मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच हुआ था। ठीक, नेक्स्ट है आपका कि किस पर स्वामित्व के लिए पाल, प्रतिहार व राष्ट्रकूट के बीच त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ? ऑप्शन ए है पाटलिपुत्र या कन्नौज या दिल्ली या इनमें से कोई नहीं। किस स्वामित्व के लिए पाल, प्रतिहार व राष्ट्रकूट के लिए त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ था? तो इसमें कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा, कन्नौज। ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है आपका कि त्रिपक्षीय संघर्ष का आरंभ किस सदी में हुआ था? जो त्रिपक्षीय संघर्ष था इसका आरंभ किस सदी में हुआ था? ऑप्शन ए है आठवीं सदी में, या सातवीं सदी ईस्वी में, या छठी सदी ईस्वी में, या नौवीं सदी ईस्वी में। जो त्रिपक्षीय संघर्ष था वो कौन सी उसमें शुरू हुआ था, कौन सी सदी में? ऑप्शन आपका कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन आपका ए सही हो जाएगा, आठवीं सदी ईस्वी में त्रिपक्षीय संघर्ष आरंभ हुआ था। ठीक, त्रिपक्षीय संघर्ष था वो आठवीं सदी में आरंभ हुआ था। नेक्स्ट है आपका कि त्रिपक्षीय संघर्ष का आरंभ और अंत किस राजवंश ने किया? जो राजवंश था, जो त्रिपक्षीय संघर्ष था, उसका अंत किस राजवंश ने किया? ऑप्शन ए पाल राजवंश या प्रतिहार या राष्ट्रकूट या इनमें से कोई नहीं। त्रिपक्षीय संघर्ष का आरंभ और अंत किसने किया था? तो इसमें कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा, प्रतिहार राजवंश के लोगों ने त्रिपक्षीय संघर्ष का संघर्ष आरंभ किया और इसी को समाप्त किया था। ठीक है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका कि पाल वंश का संस्थापक कौन था? पाल वंश का संस्थापक ऑप्शन ए गोपाल थे या धर्मपाल या देवपाल या नेक्स्ट है आपके इनमें से कोई नहीं। तो इसमें कौन सा सही हो जाएगा?
ऑप्शन आपका कौन सा सही होगा? पाल वंश का संस्थापक, पाल वंश का संस्थापक आपका ऑप्शन नंबर बी, बी सही हो जाएगा। सॉरी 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 पाल वंश का संस्थापक आपका ए गोपाल ने किया था। पाल वंश के जो संस्थापक थे वो गोपाल जी थे। ठीक, नेक्स्ट है कि कि पाल वंश की राजधानी क्या थी? पाल वंश की राजधानी क्या थी? ऑप्शन ए है मुदगिर या जिसे मुंगेर कहते हैं, या कन्नौज या दिल्ली या इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? पाल वंश की राजधानी दिल्ली, कन्नौज या मुंगेर में से कौन सी होगी? ऑप्शन ए सही होगा। पाल वंश की राजधानी मुंगेर या मुदगिर कहते हैं, ये पाल वंश की राजधानी थी। नेक्स्ट है आपका कि राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था? ऑप्शन ए है दंती दुर्ग या दंती वर्मन द्वितीय जिसे कहते हैं, या गोविंद तृतीय या कृष्ण प्रथम या इंद्र तृतीय। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था इसमें से? ऑप्शन इसमें कौन था? ऑप्शन ए सही हो जाएगा कि दंती दुर्ग या दंती वर्मन द्वितीय राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था। ठीक है, नेक्स्ट है आपका राष्ट्रकूट वंश की राजधानी क्या थी? ऑप्शन ए है मालखंड या मान्यखेत या कन्नौज या दिल्ली या पाटलिपुत्र। कौन थी राष्ट्रकूट वंश की राजधानी? राष्ट्रकूट वंश की राजधानी थी आपके ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, मालखंड या मान्यखेत भी जिसे कहते हैं। ठीक, राष्ट्रकूट वंश की राजधानी मालखंड थी। नेक्स्ट आपका आता है कि किस प्रतिहार शासक ने आदि वराह की उपाधि धारण की? किस प्रतिहार शासक ने आदि वराह की उपाधि धारण की थी? ऑप्शन ए है नागभट्ट प्रथम या नागभट्ट द्वितीय या मिहिर भोज या इनमें से कोई नहीं। इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा, मिहिर भोज। मिहिर भोज की उपाधि आदि वराह थी। ठीक, नेक्स्ट आपके आ जाते हैं कि कर्पूर मंजरी नाटक के रचयिता राजशेखर को किस प्रतिहार शासक के, किस प्रतिहार शासक ने संरक्षण दिया था? जो कर्पूर मंजरी नाटक के रचयिता राजशेखर हैं, उसको, उनको किस प्रतिहार शासक ने संरक्षण दिया था? ऑप्शन ए देखते हैं, नागभट्ट प्रथम या नागभट्ट द्वितीय या महेंद्र पाल प्रथम या मिहिर भोज ने। तो कौन होंगे इसमें? इसमें ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, महेंद्र पाल प्रथम ने। कर्पूर मंजरी के नाटक जो राजशेखर थे, जो महेंद्र पाल प्रथम ने संरक्षण दिया था। ठीक है, नेक्स्ट आपका आता है कि किस पाल शासक को गुजराती कवि सोडूढल ने उत्तरापथ स्वामिन कहा? किस पाल शासक ने गुजराती कवि जो सोडूढल थे उनको उत्तरापथ स्वामिन कहा? तो ऑप्शन ए देखते हैं, धर्मपाल या गोपाल या देवपाल या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन आपका ए सही हो जाएगा, धर्मपाल ने उत्तरापथ स्वामिन कहा, गुजराती कवि को उत्तरापथ स्वामिन कहा था। ठीक है, नेक्स्ट आपका आता है कि हिंदू विधि की एक प्रसिद्ध पुस्तक दायभाग के रचयिता थे। जो दायभाग पुस्तक थे, दायभाग पुस्तक जो थी इसके रचयिता कौन थे? ऑप्शन ए है विज्ञानेश्वर या मनु या जीमूतवाहन या इनमें से कोई नहीं। तो इनमें कौन से हो जाएंगे? दायभाग के रचयिता थे आपके ऑप्शन नंबर सी जीमूतवाहन जो थे वो दायभाग के रचनाकार थे। ठीक है, नेक्स्ट आपका आता है कि रामचरित की रचना किसने की थी? रामचरित की, क्वेश्चन सही से देखिएगा कि रामचरित की रचना किसने की। ऑप्शन ए है कालिदास या विज्ञानेश्वर या कौटिल्य या संध्याकर नंदी। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा, संध्याकर नंदी। ये रामचरित है, रामचरित मानस नहीं है, अच्छे से देखिएगा, रामचरित है ओनली। तो इनके रचयिता संध्याकर नंदी हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट हम कल देखेंगे। धन्यवाद।